हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 25 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यूपी लेखपाल के लिए अगर आपको ग्रामीण परिवेश की e-book डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस e-book को डाउनलोड कर सकते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय ने नैक मूल्यांकन में ए श्रेणी प्राप्त की है? तो मदन मोहन मालवीय जो प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय है, इसने जो है ए श्रेणी प्राप्त की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पर आयोजित राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय चैंपियनशिप में ट्रिपल जंप में प्रवीण चित्रवेल ने नया रिकॉर्ड बनाया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, चेन्नई में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस PDF e-book को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की PDF ebook download करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, ये जो PDF ebook है इसमें हमने करंट अफेयर के साथ साथ यूपी जीके के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया है। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनसीडब्ल्यू द्वारा हिमाचल प्रदेश में आयोजित जेंडर रेस्पॉन्सिव गवर्नेंस पर तीन दिवसीय कार्यशाला में मुख्य अतिथि के रूप में किसने भाग लिया? तो इसमें जो है मुख्य अतिथि के तौर पर भाग लिया है आनंदीबेन पटेल ने, जो कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एयरपोर्ट अक्षय ऊर्जा से सभी जरूरतें पूरी करने वाला देश का पहला हवाई अड्डा बन गया है? तो ये बन गया है इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि कहां पर है? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में जी सेवन सम्मेलन 2022 का आयोजन किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जर्मनी में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने नूरी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया? तो अभी जो है दक्षिण कोरिया ने नूरी रॉकेट नाम से प्रक्षेपण किया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम की किस पूर्व कप्तान ने हाल ही में खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की? तो जो रुमेली धर हैं, इन्होंने जो है क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। अगला क्वेश्चन है, 23 जून 2022 को चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बीजिंग में।
अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो हर साल 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, from Lucknow to Lutyens the power and play of Uttar Pradesh. ये पुस्तक है, ठीक है, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है, यानी ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अभिज्ञान प्रकाश के द्वारा। दोस्तों बिहार के हैं अभिज्ञान प्रकाश, इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। पुस्तक का नाम क्या है? तो from Lucknow to Lutyens the power and play of Uttar Pradesh, ये पुस्तक का नाम है। तो इस पुस्तक को लिखा है अभिज्ञान प्रकाश ने और इसका जो विमोचन है ये कुछ दिन पहले जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में इसका विमोचन किया गया। अब दोस्तों ये जो पुस्तक है from Lucknow to Lutyens the power and play of Uttar Pradesh, ये किस पर आधारित है और इसमें जो है किस बारे में बताया गया? तो दोस्तों ये जो पुस्तक है लखनऊ से लुटियंस, इसमें जो है स्वतंत्रता के बाद के भारत में यूपी की स्थिति क्या रही, यूपी की कहानी क्या रही और भारत और जो उत्तर प्रदेश है इसमें राजनीति का, उत्तर प्रदेश में जो राजनीति है वो किस तरह की रही, तो इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। यानी उत्तर प्रदेश में सभी पहलू, जैसे कि राजनीति पर उत्तर प्रदेश में जो है क्या असर पड़ा है, इसके अलावा जो जाति की गहरी जड़ें हैं, जो सामाजिक वास्तविकता है और जो राजनीति में इसकी भूमिका है, जातिगत जो उत्तर प्रदेश में राजनीति है इसकी क्या भूमिका है, इसके बारे में इस पुस्तक में बताया गया है। इसके अलावा राज्य में कांग्रेस का पतन जो है कैसे हुआ, राज्य में राजनीतिक गढ़ कौन-कौन से हैं, असाधारण आपराधिकता और सांप्रदायिकता जिसने जो राजनीति है उसे जो है कृषि संकट को घेर लिया है। तो ये सारी जो बातें हैं वो इसमें बताई गई हैं कि स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश में जो है ये सारी व्यवस्थाएं जो है किस प्रकार से थी, यानी राजनीति से रिलेटेड हो गया और इसके अलावा भी जो कांग्रेस का पतन हुआ है, यानी ये सारी बातें इस पुस्तक में बताई गई हैं। तो नाम ध्यान रखेंगे, from Lucknow to Lutyens the power and play of Uttar Pradesh, ठीक है, यानी स्वतंत्रता के बाद की जो राजनीति है वो उत्तर प्रदेश में किस तरह से रही, ये सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। तो ध्यान रखेंगे कि ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है, तो अभिज्ञान प्रकाश के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में विशेष अभियान मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी शुरू किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सोनभद्र। दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो जिला है सोनभद्र, यहाँ पर जो है जिला प्रशासन ने प्लास्टिक कचरा के निस्तारण का अनूठा अभियान शुरू किया, जिसके अनुकूल परिणाम प्राप्त होने लगे हैं। जिलाधिकारी द्वारा चलाए गए विशेष अभियान, क्या अभियान है? मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी। इसके पहले दिन ही लोगों ने घरों के आसपास और खेतों में पड़े 1128 दशमलव सात किलोग्राम कचरा, जो प्लास्टिक कचरा है, उसे इकट्ठा कर दिया। तो ध्यान रखेंगे, मेरा प्लास्टिक मेरी जिम्मेदारी, ये जो है किस जिले में अभियान चलाया जा रहा है उत्तर प्रदेश में, तो ये सोनभद्र में जो है चलाया जा रहा है। दोस्तों सोनभद्र की अगर कहीं भी बात आती है तो एक क्वेश्चन जो है आपको याद जरूर आना चाहिए, वो यहाँ पर आप मैप में देखेंगे तो यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं ये है सोनभद्र। दोस्तों जो सोनभद्र है ये देश का एकमात्र जिला है जो कि चार राज्यों की सीमा को साझा करता है। अब वो चार राज्य कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ओर ये जो है मध्य प्रदेश है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार को भी टच करता है। नीचे की ओर आप देखेंगे छत्तीसगढ़, ये जो है छत्तीसगढ़ पड़ रहा है तो छत्तीसगढ़ को भी ये टच करता है। और यहाँ पर है ये क्या, झारखंड। तो ये चार राज्य हैं जिनकी सीमा को साझा करता है सोनभद्र, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से जिले हैं जो कि सोनभद्र से टच हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिर्जापुर है और यहाँ पर ये चंदौली है, ठीक। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है कि देश का ऐसा एकमात्र कौन सा जिला है जो कि चार राज्यों की सीमा को टच करता है, तो सोनभद्र आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कब से संचारी रोगों के खिलाफ राज्यव्यापी विशेष अभियान शुरू किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, एक जुलाई से। 23 जून 2022 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक उच्च स्तरीय बैठक को संबोधित किया और उसमें जो है अधिकारियों से राज्य को डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया और अन्य जो वेक्टर जनित बीमारी हैं इनको इनसे बचाने के लिए नियमित स्वच्छता और फॉगिंग अभियान सुनिश्चित करने को कहा। जल जनित बीमारियों और अन्य मौसमी अनियमितताओं से उत्पन्न स्वास्थ्य चुनौतियों से निपटने के लिए एक जुलाई से संचारी रोगों के खिलाफ यह राज्यव्यापी विशेष अभियान शुरू किया जाएगा। दोस्तों अभी जो है कुछ आंकड़े जारी किए गए, किससे रिलेटेड, तो ध्यान रखेंगे मलेरिया और कालाजार से। यानी ये जो आंकड़े किए गए हैं जारी, तो उसमें जो मलेरिया है, मलेरिया की अगर बात की जाए तो राज्य में प्रति एक हज़ार जनसंख्या पर एक से कम मामले जो है देखने को मिले। और इसके अलावा जो कालाजार रोग है इसमें भी जो है दस हज़ार जनसंख्या पर एक से कम मामले देखने को मिले, या आप कह सकते हैं कि प्रति एक हज़ार जनसंख्या पर एक जो है मामला पाया गया है, इससे भी कम मामले जो है पाए गए हैं मलेरिया के। और जो कालाजार रोग है इसमें जो है दस हज़ार जनसंख्या पर एक या एक से कम संख्या में जो है मामले पाए गए हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि एक जुलाई से जो है संचारी रोगों के खिलाफ एक राज्यव्यापी विशेष अभियान शुरू किया जाएगा। तो ध्यान रखेंगे ये घोषणा की है किसने, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि आईबी के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Tapan Deka. और यहाँ पर आप इमेज देख सकते हैं, यह है तपन डेका जो कि आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक बन गए हैं।
आईपीएस तपन डेका को नया इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया। उनका जो कार्यकाल है वो दो साल का होगा। वे अरविंद कुमार की जगह लेंगे, जिनका विस्तारित कार्यकाल 30 जून को समाप्त हो रहा है। तपन डेका हिमाचल प्रदेश कैडर के 1988 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। तपन डेका असम के तेजपुर से रिलेटेड है। तो ध्यान रखेंगे आईबी यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो, ध्यान रखेंगे आईबी के जो नए निदेशक बन गए हैं वो कौन बन गए हैं, तो नाम ध्यान रखेंगे तपन डेका। और दोस्तों इनका जो कार्यकाल है वो अगले दो सालों तक रहेगा। दोस्तों आईबी की अगर बात की जाए कि इंटेलिजेंस ब्यूरो की जो स्थापना है वो कब हुई, तो ध्यान रखेंगे आप यहाँ पर इसकी जो स्थापना है वो हुई है अठारह सौ सत्तासी। ठीक है, ध्यान रखेंगे अठारह सौ सत्तासी में आईबी की स्थापना हुई। दोस्तों आईबी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, तो नई दिल्ली में आईबी का हेडक्वार्टर है। और जो तपन डेका है ये नए निदेशक बन गए हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के। अगला क्वेश्चन है, बिना ऑक्सीजन के अन्नपूर्णा चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय पर्वतारोही कौन बने? तो ये बने हैं स्कॉल्ज लैंग स्कॉलजेंग रेगजिन। ठीक, नाम ध्यान रखेंगे स्कॉलजेंग रेगजिन, और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। दोस्तों बिना ऑक्सीजन की सहायता के अन्नपूर्णा जो पर्वत है इस चोटी को फतह करने वाले भारत के पहले जो पर्वतारोही हैं वो बन गए हैं स्कॉलजेंग रेगजिन। इन्होंने जो है जो चोटी है अन्नपूर्णा पर्वत इसको फतह किया है बिना ऑक्सीजन के। दोस्तों 28 अप्रैल को माउंट अन्नपूर्णा की इन्होंने चढ़ाई की और उसके 16 दिन के बाद जो है 14 मई को माउंट लोहसे के बीच जो है इन्होंने चढ़ाई पूरी की। स्कॉलजेंग रिगजिन ने बिना ऑक्सीजन सप्लीमेंट के दो शिखर जीतने का रिकॉर्ड बनाया। तो ध्यान रखेंगे क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा कि बिना ऑक्सीजन के अन्नपूर्णा पर्वत को और इसके साथ ही जो माउंट लोहसे है इसको फतह करने वाले पहले भारतीय पर्वतारोही कौन बने, तो ये बन गए हैं स्कॉलजेंग रिगजिन। ठीक, इनका नाम ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, ध्यान रखेंगे। ये जो है पहला क्वेश्चन क्या है कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है, तो एडमंड हिलेरी हिलेरी और तेनजिंग नार्गे, ये जो है एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन सी है, तो जुंको तबेई, ये जो है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला है। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है, तो बछेंद्री पाल, ये जो है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला है। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, सर्वाधिक बार एवरेस्ट पर चढ़ने वाला व्यक्ति कौन है, तो कामी रीता शेरपा। और कुछ दिन पहले आपको बताया था कि इन्होंने 26वीं बार जो है माउंट एवरेस्ट को फतह किया है। सर्वाधिक बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला कौन सी है, तो लखपा शेरपा, और इन्होंने भी जो है कुछ दिन पहले ही माउंट एवरेस्ट को 10वीं बार फतह किया। ठीक, तो दोनों नाम ध्यान रखेंगे। अगर पुरुष की बात की जाए तो कामी रीता शेरपा, वहीं अगर महिला की बात की जाए तो लखपा शेरपा।
अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन है? तो यूचिरो म्यूरा, ये जो है सबसे उम्रदराज व्यक्ति हैं माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाले। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले सबसे युवा कौन है? तो जॉर्डन रोमेरो जो है ये सबसे युवा हैं माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाले। अगला क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के एवरेस्ट फतह करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ध्यान रखेंगे माउंट एवरेस्ट की यहाँ पर बात की गई है तो पियाली बसाक ये जो है माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली बिना ऑक्सीजन के पहली भारतीय महिला बनी। ठीक, तो ये सभी क्वेश्चन जो आठ क्वेश्चन यहाँ पर आपको बताए हैं वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको आप जो है अच्छे तरीके से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कोर्सेरा ग्लोबल स्किल रिपोर्ट 2022 में भारत किस स्थान पर रहा? तो इसमें जो भारत है वो अड़सठवें स्थान पर रहा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। कोर्सेरा द्वारा वैश्विक कौशल रिपोर्ट जो है 2022 जारी की गई है और इसमें कहा गया कि डेटा साइंस में भारत की प्रवणता प्रवीणता जो है 2021 में 38% से गिरकर 2022 में 26% हो गई, जिससे 12 रैंक की गिरावट आई है। समग्र कौशल दक्षता के मामले में भारत वैश्विक स्तर पर अड़सठवें और एशिया में 19वें स्थान पर चार स्थान नीचे खिसक गया। ठीक, ध्यान रखेंगे वैश्विक स्तर पर 68 यानी कि अड़सठवें स्थान पर है और एशिया में भारत जो है 19वें स्थान पर है। दोस्तों रिपोर्ट से पता चलता है कि भारत ने अपनी प्रौद्योगिकी दक्षता के स्तर में 38% से 46% तक सुधार किया, जिससे इसकी स्थिति में छह स्थानों का सुधार हुआ है। लगातार दूसरे वर्ष जो स्विट्जरलैंड है ये जो है सबसे अधिक कुशल शिक्षार्थी थे यहाँ पर और ये टॉप पर रहा। उसके बाद जो है डेनमार्क, इंडोनेशिया और बेल्जियम थे। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि डेटा साइंस की यहाँ पर बात की गई कि जो भारत की प्रवीणता है वो 38% से गिर करके 26% हुई। ठीक, ये ध्यान रखेंगे। और जो ओवरऑल अगर देखा जाए समग्र कौशल दक्षता के मामले में जो भारत है ये अड़सठवें स्थान पर है और एशिया में भारत 19वें स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Dinkar Gupta. और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये हैं दिनकर गुप्ता जो कि एनआईए के नए महानिदेशक बने हैं। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने पंजाब के पूर्व पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी दिनकर गुप्ता को राष्ट्रीय जांच agency NIA national investigation agency के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया। ये जो गुप्ता हैं दिनकर गुप्ता, ये 31 मार्च 2024 यानी उनकी सेवानिवृत्ति की तारीख या अगले आदेश तक जो भी पहले होता है तो तब तक जो है ये इस पद पर बने रहेंगे। गुप्ता को उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ चौरानवे में दो पुलिस वीरता पदकों से सम्मानित किया गया और उन्हें जो है राष्ट्रपति द्वारा सराहनीय सेवाओं के लिए पुलिस पदक और विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक 2010 से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो ध्यान रखेंगे आप कि हाल ही में जो एनआईए है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसके जो है महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो दिनकर गुप्ता को जो है महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। दोस्तों एनआईए की अगर बात की जाए कि एनआईए की जो स्थापना है ये कब हुई है, तो ध्यान रखेंगे 31 दिसंबर, 31 दिसंबर 2008 में जो है एनआईए की स्थापना हुई है। और एनआईए का मुख्यालय कहाँ पर है, तो नई दिल्ली में इसका भी मुख्यालय है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे एनआईए यानी राष्ट्रीय जांच एजेंसी के जो नए महानिदेशक बने हैं वो कौन बन गए हैं, दिनकर गुप्ता। और अभी जो आपको हमने बताया था कि आईबी के नए महानिदेशक कौन बने, तो ध्यान रखेंगे तपन डेका जो है आईबी के महानिदेशक बने हैं। ठीक, तो दोनों नाम आप जो यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा कौन करेगा, तो जम्मू कश्मीर जो है 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की बैठक एक प्रभावशाली समूह जो दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाता है, अगले वर्ष 2023 के लिए जम्मू और कश्मीर में आयोजित किया जाएगा। जम्मू कश्मीर सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश में होने वाली जी ट्वेंटी बैठकों के समग्र समन्वय के लिए पांच सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का भी गठन किया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल को पिछले साल सितंबर में जी ट्वेंटी के लिए भारत का शेरपा नियुक्त किया गया था। विदेश मंत्रालय ने कहा था कि भारत 1 दिसंबर 2022 से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा और 2023 में पहली बार जी ट्वेंटी नेताओं की शिखर सम्मेलन का आयोजन करेगा। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि 2023 में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होगा तो ये जो है कहाँ पर आयोजित किया जाएगा, तो ध्यान रखेंगे आप, ये जो है जम्मू और कश्मीर में आयोजित किया जाएगा। दोस्तों जी ट्वेंटी की अगर बात की जाए कि जी ट्वेंटी जो है इसमें सम्मिलित देश कौन-कौन से हैं, तो 20 देश कौन-कौन से हैं, तो नाम यहाँ पर आप इनके सुनेंगे। तो अर्जेंटीना हो गया, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राजील है, कनाडा, चीन, Germany, France, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम। ये 20 देश हैं जो जी ट्वेंटी में सम्मिलित हैं। ठीक, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा देश जो है जो जी ट्वेंटी में सम्मिलित नहीं है, तो आप ध्यान रखेंगे बीसों नाम। और जो हमारा देश भारत है ये भी जी ट्वेंटी में सम्मिलित है। ठीक, तो ध्यान रखेंगे 2023 की जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है ये जम्मू और कश्मीर में आयोजित की जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने निर्यात पोर्टल का उद्घाटन किया? तो इसका जो उद्घाटन है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है 23 जून 2022 को एक नया पोर्टल निर्यात, निर्यात का फुल फॉर्म भी ध्यान रखेंगे, national import export record for yearly analysis of trade, ये निर्यात का फुल फॉर्म रहेगा, तो इसे जो है लॉन्च किया। निर्यात को भारत के विदेश व्यापार से संबंधित सभी आवश्यक जानकारी प्राप्त करने के लिए हितधारकों के लिए वन स्टॉप प्लेटफॉर्म के रूप में जो है विकसित किया गया। दोस्तों ये जो निर्यात पोर्टल है इसे जो है प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया है। किस दौरान? तो उन्होंने वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के नए परिसर वाणिज्य भवन का उद्घाटन करते हुए जो है इसे लॉन्च किया। तो ध्यान रखेंगे, काफ़ी ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा कि निर्यात जो पोर्टल है इसे किसने लॉन्च किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। इसका फुल फॉर्म जो है ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो national import export record for yearly analysis of trade, ये इसका फुल फॉर्म रहेगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में कौन सा देश 27 पदक जीतते हुए प्रथम स्थान पर रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, जापान। 22 जून को समाप्त हुई एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में जापान ने कुल 27 पदक जीते और पहला स्थान प्राप्त किया। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर खेल परिसर में आयोजित चैंपियनशिप में भारतीय साइकिलिंग टीम ने दो स्वर्ण पदक जीते, छह रजत पदक और 15 कांस्य सहित कुल 23 पदक जीते। तो ध्यान रखेंगे जो एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप है इसमें जो जापान है ये शीर्ष स्थान पर रहा और कुल मिलाकर के जापान ने 27 पदक जीते। तो दोस्तों ये थे 25 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल की वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि one nation one ration card योजना से जुड़ने वाला देश का अंतिम राज्य जो है कौन बना? तो ये असम बना। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट था और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब किया। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। और दोस्तों सभी लोग जो है वीडियो को रेगुलर देखने की हैबिट बनाइए, तभी जो है आप निश्चित रूप से कोई भी आपका एग्जाम होगा उत्तर प्रदेश से रिलेटेड या इसके अलावा भी जो भी एग्जाम होगा तो सभी में जो है आप करंट अफेयर से संबंधित सारे क्वेश्चन सही कर पाएंगे। तो ये रहा आज का क्वेश्चन, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 के अनुसार निम्न में से कौन सा शहर रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे अच्छा शहर है? तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.